पुनारस आने के बाद मैं सबसे पहले आया था दसासु मेध गात दसासु मेध गात मेरा पहला गात था जिसे मैंने विजिट किया उसके बाद मैं जब इधर उधर मैंने एक्स्प्लोर करना शुरू किया तो मुझे यह बात तो पहले से मालूं थी लेकिन यह नहीं पता था कि दसास फुमेध के इतने नजदेक के बाद साल 1915 में दर्भंगा के महाराज कामेशोर सींग ने इस गहात को खड़ी दिया थी फिर उसके बाद इस गहात का विस्तार किया यानि कि इस गहात का एक्सटेंशन किया और आज जो इसका एक्स्टेंडेट पार्थ है उसे दर्भंगा घात कहा दे आता है यहाँ पर एक मुंसी महल भी था दर्भंगा महाराज ने खड़ी दिया लेकिन साल 1994 में वोम पिक गया और आज वहाँ पे प्रिज राम पहले से इसे क्लार्क होतल गुरूप्स ने खड़ीदा था और यहाँ पर वेक फाइट स्टार होतल खुल गया पहले तो यह दर्भंगा महाराज कामिश्वर सिंग ने साल 1915 में इसे खड़ीदा था और 1812 में स्रीधर नाराइन मुंसी ने इस घात को बनवाया था अब तो यह जो महल है और यह जो गहत नहीं पता लेकिन यह जो महल है आप यह बीजराम पैltum और इस एक लार्क फोत्टल गुरूप्स ने खड़ीदा और यहाँ फाइट स्टार बताई और इस महल में अंदर आप जाएंगे यह महल यह महल चूना पत्थर सेंड्सplaces और च फेर इस मेल के अंदर जाने का आम लोग को कुछ चांसी नहीं मिला कि आप यह फाइब स्टार होटेल बन चुका है तो वहां पर आप जाना मना हो गया क्योंकि अभी एक प्राइवेट प्रफ्टी है फेर यही था दर्वंगा घात का इतियास दर्वंगा महराज ने से स्रीध किनको पता चलेगा किनको नहीं पता चलेगा मैं मिठला डिलेटेट कंटेंट दाल रहां साल भर से तो मैंने सोचा कि दर्वंगा घात को बताना और दिखाना चड़ू कि तो फिलाल दर्वंगा महराज की जय हो उन्होंने एक दर्वंगा घात यहां पर बनवाया बनवाया नहीं यहां बनवाया extension भी तो बनवाना ही हुआ और जो अभी भी मुंसी घात भी यहां है लेकिन जो extended पार्था सिर्फ उसी को अभी दरवंगा घात कहा जाता है और यह बनारस के सबसे खूबसूरत घातों में से एक है जब आप यहां पर पानी में अगर आप लोग बोत रा प्लाल आज के दरवंगा महाराज के इस वीडियो में दरवंगा घात इस वीडियो में इजना है मिलते हैं फिर आप लोग से कभी किसी अगले वीडियो